हम chemical properties of oxygen family कर रहे थे। आज का जो हमारा टॉपिक है, बड़ा ही सिंपल टॉपिक है, वो है ऑक्साइड्स। तो हमें पता है कि ऑक्साइड्स क्या होते हैं। जब भी ऑक्सीजन किसी एलिमेंट से कंबाइन करता है तो क्या बनाता है आपका ऑक्साइड। ऑक्साइड आपके बाइनरी कंपाउंड्स हैं। बाइनरी कंपाउंड्स वो कंपाउंड्स हैं जिसमें केवल दो ही एलिमेंट्स प्रेजेंट हो। तो एक एलिमेंट तो ऑब्वियस क्या होगा आपका, ऑक्सीजन ही होगा, ठीक है। दूसरा एलिमेंट कोई भी मेटल हो सकता है या फिर कोई भी नॉन मेटल हो सकता है। तो लगभग पीरियोडिक टेबल में जितने भी एलिमेंट हैं सभी ऑक्सीजन से कंबाइन करते हैं और क्या बनाते हैं, ऑक्साइड्स। कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो दो या दो से ज़्यादा ऑक्साइड बनाते हैं, जैसे कि आपका आयरन, ठीक है। आयरन जो है वो दो ऑक्साइड्स बनाता है और वो कौन-कौन से हैं आपके, एक तो F E two O three और एक F E three O four. तो ये दो ऑक्साइड हैं आपके आयरन के। हम इनको क्लासीफाई कर सकते हैं ऑक्साइड्स को according to their nature and their properties. Widely हम इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं ऑक्साइड्स को, एक तो सिंपल ऑक्साइड्स और एक मिक्स्ड ऑक्साइड। तो जो सिंपल ऑक्साइड्स होंगे उसमें क्या होगा, केवल आपका एलिमेंट होगा और साथ में ऑक्सीजन होगा, ठीक है। जैसे ये है आपका F E two O three, ठीक है, ये आपका एक सिंपल ऑक्साइड है। लेकिन अगर आपका जो ऑक्साइड है वो मिक्सचर है दो या दो से ज़्यादा ऑक्साइड्स का, तो हम उसको कौन से ऑक्साइड बोलेंगे, मिक्स्ड ऑक्साइड। जैसे कि F E three O four, F E three O four, तो ये किसका मिक्सचर है, ये आपका एफ ई ओ और F E two O three, इन दोनों का मिक्सचर है, ठीक है। इसीलिए F E three O four को आप क्या बोलोगे, mixed oxide. Simple oxide can be classified on the basis of their acidic, basic and amphoteric character, ठीक है। सिंपल ऑक्साइड को आप बेसिक कह सकते हो, एसिडिक कह सकते हो या एम्फोथेरिक कह सकते हो। कब? जब हम उसे डिसोल्व करेंगे वाटर में, ठीक है। यदि आपका ऑक्साइड वाटर में डिसॉल्व होने के बाद क्या देता है? एसिड देता है, ठीक है, तब तो वो क्या होगा? एसिडिक ऑक्साइड, ठीक है। अगर वो वाटर के साथ मिक्स होने पर क्या देता है? बेस देता है और एसिड से रिएक्ट करता है, ठीक है, तो हम उसे बोलेंगे कैसा ऑक्साइड? Basic oxide. और यदि वो वाटर में मिक्स होने पे एक ऐसा कंपाउंड बनाता है जो कि एसिड के साथ भी रिएक्ट करता है और बेस के साथ भी रिएक्ट करता है, या फिर कह सकते हो आप एसिड की तरह बिहेव करता है और बेस की तरह भी बिहेव करता है, तो ऐसे ऑक्साइड्स को हम बोलेंगे एम्फोटेरिक ऑक्साइड, ठीक है। तो जितने भी मेटल्स हैं, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, जितने भी मेटल्स हैं उनके ऑक्साइड होंगे बेसिक, और जितने भी नॉन मेटल्स हैं उनके ऑक्साइड क्या होंगे? एसिडिक। तो an oxide that combine with water to give an acid is treated as acidic oxide. जैसे सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, ठीक है, आपका C L two O seven हो गया, सी ओ टू हो गया, आपका N two O, N two O five हो गया, ये सब वाटर के साथ कंबाइन करके क्या देते हैं? एसिड देते हैं। जैसे एस ओ टू है, सल्फर डाइऑक्साइड, वाटर में मिक्स करेंगे तो देगा H two S O three, इसका नाम है सल्फ्यूरस एसिड, ठीक है। तो जब ये डिसोसिएट होता है तो क्या देता है? टू एच पॉजिटिव और plus S O three two negative. तो एच पॉजिटिव दे रहा है, एच पॉजिटिव दे रहा है तो it means it is acidic in nature. तो एस ओ टू क्या है, कैसी नेचर है इसकी? Acidic in nature. तो एज ए जनरल रूल जो मैंने अभी आपको बताया था कि जो आपके नॉन मेटल्स हैं वो कैसी नेचर होगी उनकी? एसिडिक। लेकिन जो मेटल के ऑक्साइड्स हैं, ठीक है, but oxides of some metals in higher oxidation state also have acidic character. ऐसे मेटल्स जिसमें ऑक्सीडेशन स्टेट बहुत ज़्यादा है वो भी जब हम वाटर में डिसोल्व करते हैं तो उसकी नेचर भी कैसी होती है आपकी? एसिडिक होती है, ठीक है। जैसे M N two O seven, ठीक है, इसमें आप एम एन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालिए, ये कितनी आएगी? एम एन की एक्स मानिए, ये हो जाएगा two x plus seven into minus two is equal to zero. तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? प्लस सेवन, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट है एम एन की, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो जितने भी मेटल्स हैं अगर वो हाइयर ऑक्सीडेशन स्टेट में हो तो उनका, उनको अगर आप वाटर में डिसोल्व करोगे तो कैसे बनेंगे वो? एसिडिक।
ठीक है, उसी तरह से the oxides which give a base, जो बेस देगा वाटर के साथ उसे हम बोलेंगे आपके बेसिक ऑक्साइड। तो जितने भी मेटल्स हैं, ठीक है, वो वाटर के साथ मिक्स होने पर क्या देते हैं, बेस देते हैं, जैसे sodium oxide, calcium oxide, barium oxide. ठीक है, तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, जो कैल्शियम ऑक्साइड है जिसे आप बुझा हुआ चूना भी बोलते हैं, वाटर के साथ मिक्स होके क्या देता है, देखो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ये जब डिसोसिएट होगा तो कौन से आयन देगा, two O H negative ion. तो जो ओ एच नेगेटिव आयन देता है वो क्या होते हैं आपके बेस। तो यहाँ पर ये आपने ध्यान रखना है कि जो मेटेलिक ऑक्साइड्स हैं उनकी नेचर कैसी होगी, बेसिक होगी। कुछ मेटेलिक ऑक्साइड हैं जो ड्यूल बिहेवियर शो करते हैं। ड्यूल का मतलब डबल, एसिड की तरह भी और बेस की तरह भी। They show characteristics of both acidic as well as basic oxide. ठीक है, दोनों की ही करेक्टरिस्टिक शो करेगा वो, एसिडिक की भी और बेसिक की भी। वाटर में अगर आप डिजोल्व कर दोगे तो वो जो सॉल्यूशन होगा वो एसिड के साथ भी रिएक्ट करेगा और बेस के साथ भी रिएक्ट करेगा। ऐसे ऑक्साइड्स को हम क्या बोलते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड। तो they react with acid as well as alkalis. Alkalis होते हैं आपके base. For example aluminium oxide, ये आपने फॉर्मूला याद रखना है। जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड है वो एसिड के साथ भी रिएक्ट करता है और एल्कलीज के साथ भी रिएक्ट करता है। ठीक है, तो ऊपर वाली रिएक्शन देखिए, ये एच सी एल है, एसिड के साथ रिएक्ट कर रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पर A L two O three किस तरह एक्ट करेगा, बेस की तरह, क्योंकि एसिड बेस के साथ रिएक्ट करता है और बेस एसिड के साथ रिएक्ट करता है। यहाँ पर सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस है, तो अगर रिएक्शन हो रही है A L two O three के साथ तो इसका मतलब A L two O three किस तरह काम कर रहा है, एसिड की तरह काम कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर ये कॉम्प्लेक्स बनाएँगे, ये हम कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन में आगे करेंगे डिटेल में कि कॉम्प्लेक्स कैसे बनते हैं। यहाँ पर तो हेक्सा एक्वा एल्यूमिनियम बनेगा, ये नाम भी आपको लिखने बताएँगे हम, और यहाँ बनेगा सोडियम हेक्सा हाइड्रोक्सो एल्यूमिनेट। ठीक है, ये इसका नाम है। आगे आएगा कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन में, हम उसको वहाँ पर कंप्लीट डिस्कस करेंगे। बल्कि कुछ ऑक्साइड्स ऐसे भी हैं जो ना तो एसिड की तरह काम करते हैं और ना ही बेस की तरह काम करते हैं, तो ऐसे ऑक्साइड्स को बोलते हैं हम न्यूट्रल ऑक्साइड।
ठीक है, तो आपने एग्जाम्पल याद रखने हैं, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, सी ओ, एन ओ और एन टू ओ। ठीक है, या फिर आपको कुछ ऑक्साइड्स दे दिए जाएँगे मिक्स करके, एक कोई एसिडिक होगा, कोई बेसिक होगा, ठीक है, कुछ न्यूट्रल्स होंगे। ठीक है, तो आपको उसमें छांटना होगा भाई कौन सा एसिडिक है, कौन सा बेसिक है और कौन सा न्यूट्रल है। नेक्स्ट टाइम हम डिस्कस करेंगे ओजोन, जो कि एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है।